हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि vritt ka kshetraphal, paridhi और byash को कैसे nikala jata hai. देखिए, हम लोग सबसे पहले जान लेते हैं कि वृत्त का परिभाषा क्या होता है। देखिए, इसका परिभाषा होता है एक निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित बिंदुओं का बिंदु पथ वृत्त कहलाता है। देखिए, यहाँ पर एक वृत्त है और इसका जो त्रिज्या है वह है आर, और देखिए त्रिज्या का मान जो है वह है चौदह सेंटीमीटर। देखिए, हम लोग सबसे पहले वृत्त का क्षेत्रफल को निकालने के लिए सीखेंगे। देखिए, इसका फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. देखिए, गणित में पाई का जो मान होता है वह होता है बाईस बटा सात। यानी देखिए, आपको हमेशा याद रखना है कि पाई का मान बाईस बटा सात होता है। तो देखिए, हम लोग सबसे पहले वृत्त का क्षेत्रफल को निकालने के लिए सीखेंगे। यहाँ पर देखिए पाई है, तो सबसे पहले देखिए पाई के जगह पर यहाँ पर लिखेंगे बाईस बटा सात को। अब देखिए यहाँ पर है आर का स्क्वायर। देखिए यह दोनों आपस में होता है गुना में, तो देखिए गुना का चिन्ह को लगा करके अब हम लोग यहाँ पर आर का स्क्वायर को करेंगे। यानी देखिए आर का जो मान है वह है चौदह सेंटीमीटर। तो यहाँ पर देखिए आर स्क्वायर के बदले आप चौदह को दो जगह पर लिख सकते हैं। देखिए यह दोनों के बदले आप चौदह का स्क्वायर भी लिख सकते हैं। अब देखिए क्षेत्रफल को निकालने के लिए आपको यहाँ पर संख्या को काटना है। यानी देखिए सात से चौदह को काटे तो यह कट जाएगा दो बार में। अब देखिए यहाँ पर जो भी संख्या है इसको आपस में गुना को करना है। यानी बाईस से गुना करें दो में तो यह हो जाएगा चौवालीस। अब आपको चौवालीस में चौदह से गुना को करना है। तो चलिए अब हम लोग चौवालीस गुना चौदह को करते हैं। देखिए चौदह से गुना चार में करें तो यह होगा छप्पन का छः और पाँच हो जाएगा हासिल। चौदह से गुना चार में करें तो यह होगा छप्पन। यहाँ पर देखिए पाँच हासिल है तो यह हो जाएगा इकसठ। यानी देखिए यह वृत्त का क्षेत्रफल आ जाएगा छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। देखिए जब भी क्षेत्रफल को nikala jata hai तो वह हमेशा सेंटीमीटर स्क्वायर के रूप में आता है। तो चलिए अब हम लोग वृत्त का परिधि को निकालने के लिए सीख लेते हैं। देखिए वृत्त का परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर. देखिए परिधि हम लोग इसको कहते हैं जो वृत्त के बाहर यह लाइन होता है। यानी देखिए यह लाइन को हम लोग परिधि कहते हैं। तो चलिए अब हम लोग इसका परिधि को भी निकालते हैं।
देखिए सबसे पहले फार्मूला में है टू पाई आर. तो देखिए सबसे पहले लिखेंगे दो को। इसके बाद देखिए यह दोनों जो है आपस में होता है गुना में। देखिए पाई का जो मान होता है वह होता है बाईस बटा सात। देखिए यहाँ पर है आर, इसको लिखेंगे गुना में, और आर का जो मान है वह देखिए है चौदह सेंटीमीटर। तो यहाँ पर लिखेंगे चौदह को, सात से चौदह को काटे तो यह कट जाएगा दो बार में। अब देखिए यहाँ पर जो भी संख्या ऊपर में है इसका आपस में गुना को करना है। दो से गुना बाईस में करें तो यह हो जाएगा चौवालीस, चौवालीस से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा अठासी। और देखिए जब भी परिधि आता है तो वह आता है सेंटीमीटर के रूप में, यानी देखिए यह वृत्त का परिधि कितना होगा वह हो जाएगा अठासी सेंटीमीटर। तो चलिए अब हम लोग वृत्त का व्यास को निकालने के लिए सीख लेते हैं। देखिए हम लोग सबसे पहले जान लेते हैं कि व्यास किसको कहते हैं। देखिए व्यास होता है त्रिज्या का दो गुना, यानी देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी को व्यास कहा जाता है। इसका देखिए फार्मूला होता है टू आर, यानी देखिए आर का मतलब होता है त्रिज्या और त्रिज्या का दो गुना व्यास होता है। तो देखिए हम लोग व्यास को निकालने के लिए सबसे पहले फार्मूला है टू आर. तो देखिए हम लोग सबसे पहले दो को लिखेंगे और देखिए त्रिज्या का जो मान है वह है चौदह सेंटीमीटर, तो यहाँ पर लिखेंगे चौदह को। देखिए दो से गुना चौदह में करें तो यह हो जाएगा अट्ठाईस और यह आएगा सेंटीमीटर के रूप में, यानी देखिए त्रिज्या का दो गुना वह होता है व्यास, यानी देखिए यह वृत्त का व्यास कितना होगा वह हो जाएगा अट्ठाईस सेंटीमीटर। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि vritt ka kshetraphal, paridhi और byash को कैसे nikala jata hai। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा।